बैशाली जिले में प्रति दिन बढ़ती जा रही है स्वास्त विभा की मनवानी आवाज उठाने वाले पर जूठा केस कर जेल भेजने की ठान लिये हैं यहां के जिला चिकिस्सा पता धिकारी मामला बैशाली परखंड क्षेतर के मतैया पंचायत के बाड नमबर 3 के प्रात्मिक स्वास्त केंद्र महीनों से बंद रहने के कारण ग्रामिनों ने उग्र होकर स्वास्त केंद्र में तालाबंदी एवं स्वास्त विवा की लचर विवस्था के प्रती जाम कर नारेवाजी की ग्रामिनों का कहना है कि कई महीनों से बंद पड़ा है ये स्वास्त केंद्र जिससे यहां के मरीजों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है यहां के प्रतिनीदियों एवं ग्रामिनेओं का कहना है कि इस लचर वेवस्था को लेकर परखंड से लेकर जिला सिविल सर्जन तक कई बार लिखे शिकायत भी की गई लेकिन आज तक किसी ने इस पर कोई सुनवाई नहीं की इस समस्या के कारण यहां के गरीब मजदूरों को इलाज कराने के लिए दूर दूर तक भटकना पड़ रहा है नहीं यहां पर एंबूलेंस की वेवस्था है नहीं डॉक्टर की इसलिए ग्रामिनों ने सरकार की इस वेवस्था से खुब्ध होकर आज ताला बंदी एवं नारेवाजी की इसकी सुचना जैसे ही परखंड स्वास्त पताधिकारी को मिली तो उन्होंने वहां से डॉक्टर राम उध्यासा चिकेस्सा पताधिकारी आईश को भेजा मौके पर पहुँचकर उन्होंने सभी आक्रोशित गरीब बिहारी मजदूर लोग को समझाने एवं आश्वासन देने लगे कि हमने यहां की विवस्ता के लिए कई बर प्रभारी से लेकर सिविल सरजन तक लिखित आवेदन देकर मांग की लेकिन जिला से सिविल सरजन द्वारा बार बार डॉक्टर की कमी होने की बात बता कर टाल मटूल की जा रही है डॉक्टर की कमी के कारण यहां पर सही सुविधा नहीं मिल पा रही है डॉक्टर है दवा है कि नहीं है कोन कौब आते हैं नहीं आते हैं और काफी समस्या है कलका भी घटना हुआ है कलका एक फोल लड़का मेरे यहां परोज का डेट कर गए है अवी एंबुलेंस के लिए कितना परसानी हुआ है कि क्या बताया ना कोई डॉक्टर का विवस्ता है दवा का है नो कोई विवस्ता किसी परकार का कोई विवस्ता नहीं है सिर्फ उस्पीटल है और एक उस्पीटल का बॉर्ड है हम चाहते हैं देखा यहां कि मत्या का बत्रमान सर्पन्चू कलकी घटना पर मुझे एक इंफोल बंद है तो हमने लोगों से पूछा भाई कि क् लड़का यहां जो सो होस्पीटर में आया दवाई के बाहर मड़ गया और यहां कोई धक्टर नहीं बढ़ता है आनलोग कोई वस्था बात है समझे कि नहीं इसलिए कोई सब्सक्राइब बढ़ा हुआ है यहां पर